फ्रेंड्स, मैं CA Puneet Jain आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की वीडियो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। GST में एक लेटेस्ट जजमेंट आया है, ई वे बिल की एक्सपायरी को लेकर जो पेनल्टी थी उसके ऑर्डर को सेट असाइड कर दिया गया है। अब यहाँ पर जो है इतना बड़ा डिसीजन से GST में काफी बड़ी रिलीफ मिली है ई वे बिल के कंप्लायंस को लेकर, और इसमें आपको दो पॉइंट्स मिलेंगे, वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिएगा। ये जो डिसीजन आया ऑनरेबल हाई कोर्ट का डिसीजन है, इलाहाबाद हाई कोर्ट का। यहाँ पर रिट पिटिशन फाइल की गई। रिट पिटिशन में जो पिटिशनर है उसने प्रे की कि सर जो पेनल्टी ऑर्डर लगाए गए हैं, डिटेंशन किया गया है गुड्स को, वो रिलीज किया जाए और जो ऑर्डर्स हैं उनको सेट असाइड किया जाए। यहाँ पर जो है मेन अथॉरिटी उसके साथ साथ अपीलेट अथॉरिटी दोनों के ऑर्डर को सेट असाइड करने की यहाँ पर बात की गई। ठीक है, जो केस है वो इस तरह से था, जो पेटिशनर की तरफ से लर्न काउंसिल है उन्होंने सबमिट किया कि सर यहाँ पर जो है टू इनवॉइस थे और टू ई वे बिल्स थे। जिस व्हीकल्स में वो गुड्स जो है ट्रांसपोर्ट हो रहा था, सारी जो डिटेल्स है गुड्स की वो मैच थी ई वे बिल्स में भी और ई इनवॉइस में भी। जो डिस्क्रिपेंसी वो थी कि जब ये गुड्स डिटेन किया गया तो उस टाइम पर एक ई वे बिल जो है वो Expired मिला। इसके अलावा कोई डिस्क्रिपेंसी नहीं है। लेकिन ये अपने आप में एक बड़ा पॉइंट है कि ई वे बिल की एक्सपायरी को भी कंसीडर कर लिया गया और एसएससी के फेवर में डिसीजन दे दिया गया। लेकिन इसमें एक पॉइंट है वो भी इंपॉर्टेंट है, पूरा एंड तक देखते रहिएगा। यहाँ पर कहा गया है कि इंटेंशन, एसएससी की कोई भी ऐसी इंटेंशन नहीं थी कि उसने टैक्स इवेड करा हो या उसको टैक्स इवेजन करना हो GST के अंडर। उन्होंने कहा कि जो Documents जो दिए गए हैं, जितने भी डॉक्यूमेंट जो है सबमिट कर रहे हैं, उसमें क्लियरली पता लग रहा है कि जो व्हीकल है वो ब्रोकन डाउन था और इसीलिए उसके लिए एविडेंस भी सब कुछ सबमिट किए गए थे कि व्हीकल के रिपेयर के लिए जो है जो भी लेटर थे वो भी वहां पर सबमिट किए गए। उसके बाद जो है गुड्स की जो मूवमेंट है वो भी ट्रैक की गई फास्टैग के द्वारा। फास्टैग चार्ट भी इन्होंने अटैच किया, गुड्स की मूवमेंट को अटैच किया। वो गुड्स की जिस व्हीकल में था वो जो है रास्ते में खराब हो गया था और उसकी जो मैकेनिकल पोजीशन थी उसको उन्होंने रिपेयर कराया, उसके एविडेंस भी वहां पर सबमिटेड थे। ऑलरेडी एक डिसाइडेड केस लॉ का यहाँ पर रेफरेंस दिया गया। फिर इसके बाद जो डिपार्टमेंट की तरफ से लर्न काउंसिल उन्होंने कहा कि सर ई वे बिल जो है वो अपने आप में एक नेसेसरी डॉक्यूमेंट है और Expired ई वे बिल की कोई भी वैलिडिटी नहीं है, वो रूल्स के अंडर में जो रिक्वायरमेंट्स है उनको फुलफिल नहीं करता है। और फिर ऑफिसर कैसे चेक करेंगे अगर कोई ई वे बिल Expired है। उन्होंने कहा कि ये जो ई वे बिल है ये टेन डेज बिफोर एक्सपायर हो गया था जब गुड्स डिटेन किया गया। उन्होंने फर्दर सबमिट किया कि एसएससी की तरफ से कोई भी एक्सप्लेनेशन नहीं आई है इस पॉइंट पर कि उन्होंने जब वो ई वे बिल एक्सपायर हो गया था, उनका जो व्हीकल था अगर वो खराब हो गया था रास्ते में, उन्होंने व्हीकल ठीक कराया तो फिर उन्होंने जो है नया ई वे बिल जनरेट क्यों नहीं किया, इस रिगार्डिंग जो है कोई भी क्लैरिफिकेशन नहीं दी गई एसएससी की तरफ से। ठीक है।
अब उन्होंने सबमिट किया, इसीलिए यहाँ पर जो है पेनल्टी ऑर्डर लगाया गया है। अब उसके बाद जो है ऑनरेबल कोर्ट का डिसीजन है, वो भी यहाँ पर जो है लेटेस्ट डिसाइडेड केस लॉ इसमें रिट पिटिशन फाइल की गई थी, तो उसमें भी डिसीजन जो है असेसी के फेवर में आया था। लेकिन उसमें जो पॉइंट था, सबसे बड़ा पॉइंट यही आया था कि असेसी की जो इंटेंशन थी वो चेक की गई थी कि पेनल्टी लगाने के लिए असेसी की इंटेंशन टैक्स इवेजन होना जरूरी है, लेकिन प्रेजेंट केस में जो है टैक्स इवेजन नहीं पाया गया था। ये जो केस था इसके रिगार्डिंग मैंने वीडियो अपलोड किया था, एमएस फाल्गुनी स्टील्स के नाम से केस लॉज है, और उससे पहले हिंदुस्तान हर्बल कॉस्मेटिक का भी ये केस लॉ है। तो इस दोनों केस में जो है सेम सिचुएशन थी, और यहाँ पर जो व्हीकल था उसमें एक व्हीकल से दूसरे व्हीकल में ट्रांसपोर्ट किया गया था व्हीकल खराब होने के केस में, जबकि इस वाले केस में क्या है कि व्हीकल खराब हो गया और उसी को ठीक कराया गया, उसके बाद उसमें गुड्स को जो है ट्रांसपोर्ट किया जा रहा था, लेकिन एक्सपायरी 10 दिन पहले ही खत्म हो गई थी। जो Documents रिलाई किए गए पेटिशनर ने वो कंसीडर नहीं किए गए अथॉरिटी के द्वारा, लेकिन पेटिशनर ने भी उस वाले पॉइंट पर कोई एक्सप्लेनेशन नहीं दिया। उन्होंने in the relation to the invoice and e-way bill, the authority have not been able to indicate any intention whatsoever on behalf of petitioner to evade tax. ठीक है, इसीलिए टेक्निकल वायलेशन है। हाउएवर the authority, authority ने जो है केवल बस ये इंडिकेट किया है कि ई वे बिल एक्सपायर हो गया था। ठीक है, तो ऑनरेबल कोर्ट ने अपना व्यू दिया कि अगर देखा जाए तो ये वायलेशन नहीं है सेक्शन 129 सेक्शन 3 का, और इसीलिए जो है यहाँ पर जो है जो इम्पंज ऑर्डर पास किए गए थे एडजुकेटिंग अथॉरिटी ने और अपीलेट अथॉरिटी ने, उन दोनों को क्वैश करके सेट असाइड कर दिया गया। ठीक है, उसके बाद जो है कोर्ट ने डायरेक्ट किया रेस्पोंडेंट GST डिपार्टमेंट को कि वो रिफंड करे जो भी अमाउंट ऑफ टैक्स उन्होंने लिया है, पेनल्टी में जो भी जमा हुआ है within a period of 4 weeks. और इस तरह से ये रिट पिटीशन नो कॉस्ट पे अलाउड की गई। एक तरह से ई वे बिल एक्सपायरी का अपना में एक यूनिक जजमेंट है। इस वीडियो को आपको शेयर भी करना है। और ये जो भी जजमेंट्स यहाँ पर वीडियोज में अपलोडेड है, इनके यहाँ पर जो केस लॉज के नाम है मैं आपको फ्रंट में बता देता हूँ। गूगल पर सर्च करेंगे या ऑनरेबल हाई कोर्ट की वेबसाइट पर जाकर भी सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा, वहां से आप खुद से डाउनलोड कर सकते हैं। इसी टाइप के काफी सारे वीडियोज मेरे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल हैं। चैनल का जो पर्पज है फुल्ली एजुकेशनल है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें या ना करें, वीडियो जरूर देखें, आपको हंड्रेड परसेंट बेनिफिट होगा। ये वीडियो देखने के लिए।